सिलवासा नाम सुना हुआ था, लेकिन एग्जैक्टली उसकी लोकेशन पूछिएगा तो नहीं था।
हाँ।
तो अब महाराष्ट्र और गुजरात के बीच में जगह है, सूरत से थोड़ी सी पास है, तीन घंटे लगते हैं सूरत, सिलवासा से सूरत जाने के लिए, और दमन के करीब है। दमन जो ज़्यादातर लोग जानते हैं, दमन जो है वो कोस्टल टाउन है जो पोर्चुगीज़ों के कब्जे में हुआ करता था। वहाँ और दादरा नगर हवेली के बीच में तीस किलोमीटर का भारत का हिस्सा है।
हम्म हम्म।
तो एक लैंडलॉक टेरिटरी है, साढ़े पाँच सौ स्क्वायर किलोमीटर और बहत्तर गाँव। तो इसके अंदर जब हम दादरा और नगर हवेली कहते हैं तो हमको लगता है दो बराबर के हिस्से होंगे। ऐसा नहीं है, दादरा के केवल दो गाँव हैं और सत्तर गाँव नगर हवेली में है।
हम्म।
तो ये बहत्तर गाँव गाँव का एक एरिया है हम्म। जिसकी जब इसे आज़ाद किया गया तब पॉपुलेशन कोई बीस या बाईस हज़ार की थी, जिसमें से अधिकतर ट्राइबल्स थे।
अच्छा।
हाँ, तो इसका महत्व सिर्फ इसलिए है कि पोर्चुगीजों को भारत से निकालने का प्रोसेस यहाँ से शुरू हुआ, और अगर ये नहीं हुआ होता तो शायद उन्नीस सौ इकसठ में पोर्चुगीजों को भारत गोवा दमन दीव से निकाल ही नहीं पाता।
अच्छा। मतलब आप ये कह रहे हैं कि जिस गोवा की आज़ादी के बारे में हम सब जानते हैं कि पुर्तगालियों ने उसे बहुत बाद में छोड़ा, बेसिकली उसकी शुरुआत दादरा और नगर हवेली के इससे शुरुआत हुई थी।
जी, उन्नीस सौ इकसठ में नगर हवेली से उन्नीस सौ चौवन में हुई थी, और इससे जो घटनाएँ बढ़ती गईं वो घटनाक्रम ऐसा हुआ कि इकसठ में जाकर भारत अपनी फौज को दादरा नगर हवेली, सॉरी गोवा दमन दीव में भेज सका।
हम्म। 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 यहाँ नहीं भेज रहे।
अगर वो अगर ये घटनाक्रम ना हुआ होता तो शायद वो घटनाक्रम भी होता ना, आज भी शायद वहां पुर्तगाली बैठे होते।
अच्छा, 1954 में ये हुआ ये घटना।
जी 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 जी
सैतालीस से उन्नीस सौ चौवन तक यदि मैं कहूँ या कहूँ कि डेढ़ सौ दो सौ सालों में वहाँ की पॉलिटिकल स्थिति क्या थी इस एरिया की जिसकी हम बात कर रहे हैं, कौन थे वहाँ पर,
जी। दादरा नगर हवेली की अगर आप बात करेंगे तो पोर्चुगीज़ों का राज वहाँ था। वहाँ एक सिलवासा में Portuguese कैप्टन था, एक जज था, एक उसका पुलिस चीफ था, तीन लोग Portuguese थे।
कितने साल से वहाँ थे ये?
ये इलाका पेशवाओं से पाया था Portuguese पुर्तगालियों ने सत्रह सौ तिरासी में।
हम्म। हम्म।
तो सत्रह सौ तिरासी से उन्नीस सौ चौवन तक पुर्तगालियों का यहाँ राज था। लेकिन जो इफेक्टिव राज था ना, वो पुर्तगालियों का तो शासन था, लेकिन इफेक्टिव जो राज था वहाँ के ज़मींदारों का था।
अच्छा।
जो बहुत सारे ज़मींदार थे जो हज़ारों एकड़ ज़मीन हर किसी ने कंट्रोल कर रखी थी, वो एक्चुअली राज को चलाते थे। पुर्तगालियों का यहाँ तक था कि वो आते थे, उन लोगों के साथ रहते थे, अपना रेवेन्यू लेकर निकल जाते थे।
हम्म।
तो बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस जो था वो इन ज़मींदारों का था, जो बड़े बड़े वहाँ लैंड ओनर्स थे।
हम्म।
तो इनमें सभी तरह के थे, बॉम्बे के लोग भी थे, उसमें पारसी थे, जैन थे, मुस्लिम थे, हिंदू थे, हर तरह का इंसान था।
हम्म।
और इन्होंने जो बर्बरता ढाई है वहाँ के लोगों के ऊपर, जो लोकल वर्ली पॉपुलेशन के ऊपर, बहुत ही भयंकर थी। और पुर्तगालियों का तो खैर देखिए कि हम, मैं अक्सर कहता हूँ कि ठीक है, अंग्रेज़ों ने हम पर बहुत अत्याचार किए, जलियांवाला बाग जैसा इंसिडेंट अपने दिमाग से नहीं जाता, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं सेंस ऑफ फेयर प्ले था। एटलीस्ट उन्होंने कहीं एक अंश तक, छोटे से अंश तक तो कम से कम जाकर और इंग्लैंड में उस आदमी पे इंक्वायरी की जिसने वहां गोली चलाई थी। लेकिन लेकिन पुर्तगालियों ने कुछ भी नहीं किया ऐसा। उनकी क्रूरता जो थी, उनकी जो बर्बरता थी, वो कई गुना ज्यादा थी अंग्रेजों से। तो इतने ज्यादा बर्बरता थी कि अहिंसक तरीके से वो जा पाएंगे ऐसा किसी को विश्वास ही नहीं था। इसलिए शायद लोगों ने हथियार उठाए उनको निकालने के लिए।
1947 के बाद मेरा ख्याल है इस इलाके में ज़्यादा इस भावना ने उफान मारा होगा कि हमें भी आज़ाद होना चाहिए। Congress यहाँ क्या कर रही थी, बाकी स्टेक होल्डर्स क्या कर रहे थे जिन्होंने सैंतालीस में देश को आज़ादी दिलाने में इतनी मेहनत की, वो यहाँ क्या कर रहे थे?
जी। उन्नीस से पहले ही वहाँ गोवा Congress बन चुकी थी और गोवा Congress अपने अहिंसक तरीके से गांधी जी के मार्ग को का अवलंबन करते हुए और वहाँ पर निदर्शन, सत्याग्रह ये सारे तरीके आजमा रही थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन पुर्तगालियों की बर्बरता इतनी थी कि किसी भी हालत में वो अहिंसक उनके सामने टिक ही नहीं पा रहे थे। इसमें मेरी किताब में एक कैरेक्टर है प्रभाकर सेनारी, जो गोवा के आज़ाद गोमांतक दल के नेता थे, जिन्होंने काफ़ी बड़ा रोल, हम उसकी बात करेंगे बाद में, इस इसमें निभाया। वो शायद चौदह साल के थे जब ram manohar lohia वहाँ पर आए थे आराम करने के लिए, लेकिन जब उन्होंने वहाँ की परिस्थिति देखी, 1948 की शायद बात हो गई है, तो उन्होंने उस समय वहाँ पर एक बहुत बड़ा भाषण दिया और उनके भाषण के सपोर्ट में कुछ स्कूल के बच्चों ने एक जुलूस निकाला।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
उसमें ये सिनारी जी थे और वो उसमें 12 साल के बच्चे थे, 14 साल के थे, 15 साल थे। उनको लाठियों से पीटा गया और जिसे हिप्पो लेदर से बने हुए बेल्ट होते थे, जिसके आगे स्टड लगे होते थे कॉपर के, उससे मारा गया। इतनी बर्बरता थी उनके अंदर, बच्चों को भी।
बच्चों को।
तो उन बच्चों को गिरते देख के, अपने टीचर को गिरता देख के सिनारी जी के दिमाग में आया कि ये विदाउट वायलेंस ये नहीं होने वाला, इनको तो ताकत से।
साइबर क्राइम की दुनिया में इस वक्त एक खतरनाक ट्रेंड चल रहा है। क्या हुआ था उस दिन और कहाँ पर थी आप?
के नाम तो ऋचा मिश्रा है, इसके नाम तो अरेस्ट वारंट है, ये तो मनी लॉन्ड्रिंग में ऑलरेडी पहले से इन्वॉल्व हैं। मेरा जो कॉल रखने के बाद पहला प्लान था ना, मेरा दिमाग पहले ही अपनी किचन की ओर जाता है, वहाँ सबसे शार्प नाइफ कौन सी है मैं ये देख रही होती हूँ। लगातार चिल्लाते हुए ये कह रहे थे कि आप रैकेट चलाती हैं, ये ड्रग्स आपके पास निकला है, के सारे एक बैंक अकाउंट सीज किए जा चुके हैं। नहीं तुम तो किसी ट्रैप में हो। सर आप मेरा ब्लड टेस्ट करा सकते, इसराइल आपका कुरियर जा रहा था, तो मैंने उनसे बोला सर आप प्लीज़ उसे रख लें।